अब के सावन में, अब के सावन में, शरारत ये मेरे साथ हुई अब के सावन में, शरारत ये मेरे साथ हुई अब के सावन में, शरारत ये मेरे साथ हुई मेरा घर छोड़ के, कुल शेह दो में, बर साथ हुई अब के सावन में, शरारत ये मेरे साथ हुई मेरा घर छोड़ के, अब के सावन में, शरारत ये मेरे साथ हुई मेरा घर छोड़के कुल शहर में बरसात हुई अब के सावन में जिन्दगी भरतो हुई जिन्दगी भरतो हुई गुफ्तगू गैजां से मगर या आपको नज़ कर रहा हुई शहर जिन्दगी भरतो हुई गुफ्तगू गैजां से मगर आज तक हमसे हमारी न मुलाकात हुई अब के सावन में अब इसदगा धर्म ने पेखशाद नीज की बात करते हैं कुछ लोग उच धर्म साथ एकशा की बात करते हैं लेकि मतलब किसी की नहीं धर्म है क्या धर्म का मतलब ना मंदर मच्जित है न गुर्दवारी न चेस्ट न गीता खुरान धर्म का मतलब अपने से बात कर लेना जिंदगी की त्रेजटी यह कि कोई अपने से बात नहीं करता है सब दूसरों की बात करते हैं दूसरों से बात करते हैं आदमी की लाई किसी दूसरे से नहीं है सबसे बड़ा दुश्मन आदमी अपना रहा क्योंकि अपने पास जब बैठके बात करता है तो पज़ा चलता कितना बही मानव हो कितना जूटा है जिस जिन्दगी वर आदमी सिर्फ अपने से भागता रहता है भाग के मंदर जाता है मज़्जी जाता है गुद्वारे जाता है चर जाता है और मैं समझता हूँ जो आदमी अपने पास नहीं बैठा वो कुछ भी हो जाए तेकि धार में कभी नहीं होता ये मेरी धमका परभाशा धमका पसम अंदिन सूथ यही है जिन्दगी भर तो हुई जिन्दगी भर तो हुई गुप्त गुप गैरों से मगल आज तक हमारी न मुलाकात हुई अब के सावन में शारत ये मेरे साथ हुई मेरा घर छोड के कुल शहद में बरसात हुई और एक और विटम बना है जीवन की हम दोग अपने लिए कम जीते हैं हमेशा दूसरों के लिए अपनी पत्ती के जीते हैं इतने परवार के लिए उनके लिए गलत काम भी कर लिए तेकिन पता नहीं कुछ गलत काम का दंड तो हमको भोगना पड़ाईगा अब सुक्राम बिचार ने पैसा किसके लिए घटा किया था अपनी दोड़ी जेल तो वह भगत रहा है उतने पैसा घटा कैसी है मेरे बच्चे सुक्राइए यही प्रेलिसी है आदमी की ट्रेजडी यही हम दोग सबस नहीं पाते हैं छे सुने कैसे कहा कैसे सफर कटा है मनुष्ट का संसार में आप मत पूँचिये क्या हम पे सफर में गुजरी आप मत पूँचिये आप मत पूँचिये क्या हम पे सफर में गुजरी था लुटे रों का जहां गाओं है वही रात हुई अब के सावन में शरारत ये बिरे साथ हुई मेरा कर छोड़ के कुल सेहर में बसाती कर दो